दाल नहीं बना है, कैसे खाएँगे?
नमस्कार दोस्तों, SAN KITCHEN में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत बहुत हेल्दी और टेस्टी रेसिपी। जब इस तरह का टेस्टी काबुली का सब्जी और चावल मिल जाए तो, तो दाल खाने का इच्छा ही नहीं करता। तो काबुली की टेस्टी सब्जी बनाने के लिए मैं सबसे पहले आलू काबुली को उबाल लिए। आलू को मैं छिलका उतार ली हूँ। अब मैं प्याज, टमाटर, धनिया पत्ता, मिर्च को काट ली हूँ। अब मैं चलती हूँ कढ़ाई को गर्म कर लेती हूँ। कढ़ाई हमारा गर्म है, तेल डाल के मैं गर्म कर ली। इसमें मिर्च, जीरा और तेज़पत्ता को डाल दी हूँ। इसे मैं थोड़ी देर पका लेती हूँ। अब मैं प्याज डाल के इसे थोड़ी देर इसे भून लेती हूँ। मैं प्याज को हल्का गोल्डन ब्राउन कर लेती हूँ। प्याज हमारा पक चुका है। अब मैं इसमें अदरक, लहसुन, गोल मिर्च, जीरा का पेस्ट डाल देती हूँ। दो चम्मच मैं धनिया पाउडर को डाल देती हूँ। एक चम्मच मैं हल्दी पाउडर और थोड़ा सा मैं पानी डाल के इसे अच्छे से मिला लेती हूँ। मसाला को मैं थोड़ी देर तक इसे अच्छे से भून लेती हूँ। आप जितना अच्छा मसाला भूनेंगे उतनी अच्छी सब्ज़ी बनकर तैयार होगा। अब मैं इसमें टमाटर डाल के थोड़ी देर इसे मैं भी भून लेती हूँ। अब मैं इसमें स्वाद अनुसार नमक को डाल देती हूँ। टमाटर में नमक डालने से हमारा टमाटर जो है ये अच्छी तरीके से गल जाएगा। और मैं इसे थोड़ा सा पानी डाल के इसे अच्छे से भून लेती हूँ। आप मसाला को जितना अच्छे से भूनेंगे सब्जी आपका उतना ही टेस्टी बनकर तैयार होगा। अब मैं इसमें काबुली को डाल देती हूँ। मैं सारे काबुली को डाल के इसे अच्छे से मिला लेती हूँ। आप सब्जी और मसाला को अच्छे से भून लें तो हमारा टेस्टी सब्जी बनकर तैयार होगा। मैं आलू को भी काबुली में डाल के इसे भून लेती हूँ। मैं सारे आलू को हल्के हाथों से इसे मैश कर ली हूँ। आप इसे अच्छे से मिला लें। आप देख सकते हैं कि ये देखने में टेस्टी सब्जी कितना अच्छा लग रहा है। हमारा सब्जी भुनकर तैयार है। अब मैं इसमें पानी को डाल देती हूँ। आप पानी इसमें ज़रूरत के हिसाब से आप डाल सकते हैं, कम ज़्यादा आप पानी कर सकते हैं। अब मैं इसमें गरम मसाला, धनिया पत्ता को डाल देती हूँ। अब इसे अच्छे से मैं मिला लेती हूँ। अब मैं इसे पाँच दस मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देती हूँ।
आप सभी से बातें करते करते हमारा टेस्टी सब्ज़ी बनकर तैयार है। हमारे चैनल पर नए हैं तो मुझे सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। तो आप सभी के सपोर्ट से तो मुझे आगे बढ़ने का मौका मिलता है। तो आप सभी इसी तरह हमें सपोर्ट करते रहें। तब तक के लिए धन्यवाद और अपना ख्याल रखें।